वीजियो में हम ब्लाउज का नाप लगाना बताएंगे फुल लंबाई 13 है, वेश्ट 36 है, वेश्ट 31 है, बाजु के लंबाई 5 है, गुलाई 11 है, मुट्डा 15 है, आगा गला 5 है, पिछे गला 8 है इस वीजियो में बाटर वाला ब्लाउज बताने जाए रहे हैं, बाटर वाले में अक्सर लोग क्या करते हैं, नाप इसी को पूरा ले लेते हैं और फोल्ड कर देते हैं, इसको अलग तरीके से कटिक किया जाती है और कप्ड़ा जोड लगाके फोल्ड किया जाता है, तो यह ह यहां से जोड लगा के यह ऐसे फोल्ड होगा और आधा इंच हमारा यहां कंदा जोड़ने में जाएगा इसलिए अमगे फुल लंबाई में एक इंच प्लस किया है और चापी छत्ती से तो तीरा हम छेलेंगे कि मुंता साढ़े छे लेंगे आर्म होल और यहीं से चेस्ट का चोथा लेंगे यहां भी हम दिख लेंगे छे हैंगी अब छाती का चोथा लेंगे छत्ती से नौ चोप्षपिस नौ आएगा और आधा इंच प्लस करके साढ़े दो लेंगे इसके बाद 2 इंच माजल हमने कपड़ा उपले के फोल्ड गें इतना हमें कपड़ा चाहिए अपने माप को हिसाब से कपड़ा फोल्ड गरोगे तो कपड़ा बच जाता है एक्सा वेस्ट नहीं होता है कटके अब मुठी बुलाई दे देंगे आप लोग इसके से भी ले सकते हों मैं असी दे देती हूं अब पिछी बाला आठ है आठ लेंगे कि पटी बाला जितने पर कटता है उतने पर ही तयार हो जाता है नीचे की चोड़ाई हंती ही लेंगे और उपर धाई इंच लेंगे अब इसमें गुलाई दे लेंगे अब इसमें अब इसमें पर कटता है तो आठ पर ही निचान लगाए तो आठ पर ही निचान लगाए ज़काए वह आठ पर ही तयार होगा क्यूंकि अदimizi कंच दबता है अदा दबता कर आधा था इंच याँ प्टी ह सिलने में चली जाती है तो आप टुरी तयार अब एगा यही गelag ऑगा सथे नस・र त तयार करना एंगे और वह तर रिखोटो AG करए और तर आठ यहान पर लुख ख़ाएंगे अधा इंच के फोड़ जायगों फोड़ करके इंद बराएंगे और आधा इंच यहां सिरेज न जायगा कौा आठी बाजु फिलम्फ नहीं स्वाजेंगे तो छह रिए यहां पर इंद गोटर चेहें बाजु पर अब उसके बाद आगेगा पल्ला हमारा और हां मैं आया एक को फल्य हैं चींड बे Sabara मलगों मैं तो यहां थे dealers पहलना निल्लेए को अलद इसको हम एनदो आपलने को पैसा सब्सक्राइब यह देखिया ऐसे करके, और यह खपड़ा मरा बच जाएगा, यह हम पर बैक का पल्ला निकालते हैं, कटिंग करके, फिर बाजो निकालेंगे, फिर हमारे का पल्ला निकालेंगे. अब यहां से हम बाजो निकालेंगे, यह हम डबल फोल्ड कर दिया, हमने किनारी से किनारे भी कोई मिला दे रहा है, और एक बर और फोल्ड दिरेंगे, चार फोल्ड होगे, अब हम चेंज पे निशान लगाएंगे, यह बड़न होने ब्लाउस में जोड लगा के ही फोल्ड करना पड़ता है, आप चाहें कि इसी को डिरेक्ट आप फोल्ड कर दे तो बोल्डर हमारा खतम हो जाएगा, अंदर चला जाएगा बोल्डर, तो कोई फाय का निए होगा बोल्डर वाल फ्याउस बिताने के लिए, तो इसलिए बोल्डर वाले ब्लाउस में, क्लस करके ही फोल्ड किया जाता है, अब यहां से मधा इंच दाउन करेंगे, यह हमने चेंच ले लिया है बाजु की लंबाई, और बताई दिया है अधा इंच उपर सीले में जाएगा, अधा इंच यहां जोल लगा के फोल्ड करेंगे कपड़ा, दो इंची पट्टी लेखे, जोल लगा के मुरी बनाएंगे इसकी बाजु के, इस बाजु के बाजु आगरेंगे, जोल लगाने के पाजु कोई जोल भी नहीं है, जोल लगाने के जोल भी नहीं है, ग्यारा कुलाई है, जोल जोल बाजु के लिए पताई जोले आजु आगे, आज़े बाजू की सेट कि पेच्छी आजे अब दो सिर्फ दो पले के आगे के बाजू में उगराई देते हैं अब इसमें हमें काटा लगाने के चुरूप में उटे सी देगा कपड़ा ही ऐसा है उटासी ना पता चलने वाला यह मार असीगा है यह उटा है बागी फिटिंग के निशान हम लगा लिए ने पेटेंच माजन बोलो सेट अब बैक और बाजू हो गया है अब फ्रंट फर्ला निगालते हैं अब बैक पल्ला निगाल दिया है इस फ्रंट पल्ला निकाल रहा है तो इसमें हमारी फुल नम्बार 13 तरफार चोदा मिल रहा है जोल लगा के फोल्ड दरबेंगे बाकी सब्सक्राइं कपड़ कम हो जागा है वाटर के विजए से जूल लगाना पड़ को चुछ पॉल्ड करनेगे लिए तीरा छे लेंगे और मुर्दा साड़ेश के एजी चैश्ट का नाप लगाएंगे चाथी से चैश्ट चाथी तुम दौच और चेश्टीस आदा इंची प्लस करके तो यहां कमर के हिसाब से नहीं लगाते हैं तो यहां कमर के हिसाब नाप से नहीं लगाते हैं नीचे चाथी का ही नाप लगाते हैं अब गला हमारा है साड़े-पाँच आगी का तो नीची से चोड़ा ही साड़े पर तीन लेंगे उपर से धाए उच्छ गला देंगे अब देंगे उच्छ गला देंगे आगी पल्ले में गहाई आती है इच्छे का हमने गुलाई ऐसे बाहर मिकालके दिया था इतनी गहाई जाएगी पौने इंच अगर देंगे तो यह प्रॉब्लम आती है और गहराई सही दिए देती प्रॉब्लम नहीं आती है फाल के पल्ले में आमरी गहराई आती है उच्छ पहले पर अनुसार आती है और ब्लाउस के लेंग 13 है लंबाई 13 है तो उपर से 10 पे डॉट लगाएंगे और यहां सी 2-2 इंच की दूरी पे डॉट का निशान लगाएंगे और यहां मुझे में यहीं किता शीगोल सेप आया है अगसी कटिंग हम करेंगे गला हम एक साथ निकाल देके पट्टी हमारे काम आ जहीं पट्टी लगाने के विलावज में पिछली वीडियो में में समझाया है कि गले हम आगे पिछे एक साथ निकाल एक वर यहां पट्टी काम आ जाती है जो दो इंच और धाईंच की हम पट्टी लगाते हैं अगर तरीके से बचाने का तरीका है और कमपड़ा कम रहे आलाग इसमें तो कपड़े में ना रहता है कपड़ा बचता नहीं है तो इस तवीके से यह कपड़े यूज कर लेके एक एक्वल काटके अगर यह प्ला आप बीच में कट कर देते हैं यहां से आप कट कर लोगे तो यह टुक्ले टुक्ले हो जाएंगे इसलिए पिछे गल्ला दोनों एक साथ निकाला जाता है आंगी लूक और आईका है इसलिए आलगा पलाण अलग लग कर देएंगे और इस निशान को दूसरे पल्ले पे ऐसी यहां पे छाप देएंगे सेन कपड़े गुंगी लाके आगे पीछे नाहों कपड़ा बराबर रखेंगे इक्वल और इसके हाँ ब्रॉट चाहिए अजिसान को दार प्रॉट देए आगे का पल्ला प्रॉट एक्वाम और प्रॉट अगे का पल्ला अंगे यह आगर कलता हैS कि ना बिलंबा में बंबाई रिते हैं दौ इंच वहा है मिल Slack भी के दिन स्याख कर दो click कली सफ कर भाफ कर शोलेजैंगे रिवार जस्यां बेगाल किसी लहीं की जाती है